किसी दो वेरिएबल से उससे ज़्यादा वेरिएबल्स के बीच में रिलेशनशिप को फाइंड आउट करने के लिए correlation मेथड का हम यूज़ करते हैं। तो correlation मेथड में पहला मेथड था स्कैटर डायग्राम, उसके बाद है कार्ल पियर्सन मेथड। तो कार्ल पियर्सन जो मेथड है जिसमें फॉर्मूला है उसको भी, उसके ऊपर हमने न्यूमेरिकल डिस्कस किया है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे हम बात करेंगे Spearman rank difference method, यानी कि इस मेथड से आप कैसे किन्हीं दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशनशिप को फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर? तो correlation कैसे फाइंड आउट करना है Spearman rank difference method का यूज करके। तो ये जो मेथड है ये दिया था चार्ल्स एडवर्ड Spearman ने, इनका पूरा नाम था चार्ल्स एडवर्ड Spearman. तो इन्होंने 1904 में जो है इस कॉन्सेप्ट को, इस मेथड को डेवलप किया था, ठीक है, जिसको हम दूसरे मेथड से भी नाम जानते हैं, that is ranking method. क्या है? Ranking method, यानी कि जो भी आपके पास वेरिएबल्स दिए रहे हैं उनके rank के बेसिस पे जो है आप उनके बीच में correlation को फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी कि वो पॉजिटिव कोरिलेटेड है या फिर नेगेटिव कोरिलेटेड है। क्लियर? तो यहाँ पे जो है तीन केसेस बनते हैं इस मेथड में। जब आप देखेंगे Rank Method में तो यहाँ पे आपको जो है तीन टाइप के केसेस मिलेंगे। पहला case, when ranks of items are given, जब आपको क्वेश्चन में rank जो होता है आइटम का वो दिया रहता है। या फिर दूसरा केस हो गया कि जब आपको when ranks are not given, आपको रैंक्स नहीं दिए हैं। क्लियर? और वहीं पे तीसरा कंडीशन क्या हो जाएगा? तीसरा कंडीशन होगा कि जब आपके रैंक्स इक्वल होंगे, when there are equal ranks. ठीक, ये तीन कंडीशन है। तो, तो बात कर ले कि कैलकुलेशन की, कैसे हम कौन सा फॉर्मूला जो है यूज करते हैं rank को कैलकुलेट करने के लिए। क्लियर? यानी कि correlation coefficient को कैलकुलेट करने के लिए Ranking Method का कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं। तो अब दो कंडीशन है। पहला, आपको rank दिया गया है या फिर नहीं दिया गया हो, लेकिन इक्वल rank नहीं है, इक्वल rank नहीं है, इक्वल rank नहीं है, नो इक्वल rank. तो उस केस में आप जो फॉर्मूला यूज करेंगे that is one minus six summation D square divided by N, N square minus one. ये फॉर्मूला जो है आप यूज करेंगे जब इक्वल rank नहीं होगा। इक्वल rank का मतलब समझ रहे हैं, सपोज करें कि यहाँ पे चार कैरेक्-, चार कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, चार लोग हैं, एक को हमने वन दिया, दूसरे को दो दिया, तीसरे को तीसरा rank दिया, लेकिन डी को हमने सेकंड rank दे दिया। तब यहाँ पे क्या हो गया, इसका और इसका इक्वल rank हो गया। तो इस केस में ये फॉर्मूला यूज नहीं होगा, इस केस में ये फॉर्मूला यूज नहीं होगा। लेकिन सपोज करिए कि ए बी सी डी हैं और उनके rank वन टू थ्री फोर हैं, तो इस केस में ये फॉर्मूला यूज होगा। क्लियर? तो जब इक्वल रैंक्स नहीं होंगे तो ये फॉर्मूला हमारा एप्लीकेबल होगा, और जब इक्वल रैंक्स होंगे, जब इक्वल रैंक्स होंगे तो उस केस में कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं आर Is equal to one minus six, यहाँ पे क्या होगा, ब्रैकेट लगेगा, ब्रैकेट में summation D square plus one by twelve, फिर एम का क्यूब माइनस एम, फिर plus one by twelve M cube का माइनस एम, इसी तरीके से चलता रहेगा। फिर bracket close divided by divided by N N का स्क्वायर माइनस वन। ये फॉर्मूला लगेगा जब हमारा इक्वल rank होगा, यानी कि इस केस में, इस केस में किसी के दो के इक्वल rank है तो उस केस में ये फॉर्मूला यूज किया जाएगा। बस डिफरेंस इतना यहाँ पे क्या है कि one by twelve M cube minus M, यानी कि जितने भी rank इक्वल हो रहे होंगे, सपोज करो कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो है, दो बार इक्वल हुआ है, ठीक है, एक rank है जो कि दो बार रिपीट हुआ है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू, एम की जगह क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। तो हम इस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे आगे नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो में हम इस फॉर्मूले के बेसिस पे न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। क्लियर कि यानी कि जब आपको ऊपर rank दिया गया है और जो है आपका इक्वल rank नहीं है, तो इस केस में हम क्वेश्चन को सॉल्व करके यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं। तो अब सपोज करें कि ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि यहाँ पे rank है 15 स्टूडेंट है, ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है 15। अब ये 15 स्टूडेंट है, इन 15 का इकोनॉमिक्स और स्टैट्स का rank दिया गया है। तो जो फर्स्ट स्टूडेंट है उसका rank इकोनॉमिक्स में वन है, लेकिन स्टैट्स में उसकी rank क्या है टेन है। सेकंड स्टूडेंट है उसकी इकोनॉमिक्स में rank टू है, लेकिन स्टैट्स में उसकी rank क्या है सेवन है। तो इसी तरीके से फिफ्टीन स्टूडेंट्स हैं, उनकी rank जो है यहाँ पे दी गई है। क्लियर। तो ये अलग अलग rank है, इकोनॉमिक्स की rank इनकी हो गई और यहाँ पे स्टेट्स की rank हो गई। क्लियर। तो अब जो है आपको क्या करना है, फॉर्मूला क्या कहता है, फॉर्मूला कहता है one minus six summation D square divided by N into N square minus one. ये है rank का फॉर्मूला। क्लियर। तो आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए डी। डी मीन्स होता है डिफरेंस बिटवीन rank, यानी कि आर एक्स और आर वाई के बीच में डिफरेंस। क्लियर। तो R X minus R Y, तो यहाँ पे क्या होगा, डी हम कैलकुलेट करेंगे। क्या करेंगे, डी कैलकुलेट करेंगे। डी क्या होता है, R X minus R Y, ये हम करेंगे। तो वन माइनस टेन क्या हो जाएगा, minus nine, two minus seven क्या हो जाएगा, minus five, three minus two क्या हो जाएगा, वन, यहाँ पे वन आएगा। फोर माइनस सिक्स क्या हुआ, minus two, five minus four one, six minus eight minus two, seven minus three four, eight minus one, eight minus one क्या हो जाएगा सेवन, नाइन माइनस इलेवन क्या हो जाएगा minus two, ten minus fifteen minus five, eleven minus two two, twelve minus five that is seven, thirteen minus fourteen minus one, fourteen minus twelve two and fifteen minus thirteen two. तो ये पूरा जो है आपका क्या आ गया, डिफरेंस आ गया। ठीक है, तो आपको क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट बताया गया तो उनकी rank दी गई थी इकोनॉमिक्स में, उनकी rank दी गई थी स्टैट्स में। तो आपने क्या किया, सिंपल सा डिफरेंस निकाला है किसका, rank एक्स और rank वाई का, ठीक। ये rank का आपने क्या किया, डिफरेंस निकाल दिया, ठीक, R X minus R Y फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। आपको एन चाहिए, एन क्या है, एन आपको सभी को पता है, एन क्या है, एन फिफ्टीन, यानी कि कितने नंबर हैं, तो फिफ्टीन नंबर हैं, ठीक है। अब चाहिए क्या, देखिए डी स्क्वायर चाहिए हमें, क्या चाहिए, डी स्क्वायर चाहिए। तो यह तो हमारे पास डी आ गया। अब आपको क्या करना है, इसी का स्क्वायर कर देना है, डी स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर कर देना है, फिर उसका समेशन करना है। तो नाइन नाइन जा एटी वन, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, वन का वन रहेगा, टू टू जा फोर, वन का वन, टू टू जा फोर, फोर का क्या हो जाएगा सिक्सटीन, सेवन का फोर्टी नाइन, टू का टू टू जा फोर, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू टू जा फोर, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन का वन आएगा, टू टू का फोर और टू टू जा फोर। तो ये आपका जो है पूरा आपने क्या किया, स्क्वायर निकाल लिया, ठीक है। तो आपने डिफरेंस निकाला rank के बीच में, डिफरेंस निकाला, डिफरेंस निकालने के बाद आपने उसका स्क्वायर कर लिया, स्क्वायर कर लिया। अब इसको आपको क्या करना है, टोटल कर लेना, यानी कि eighty one plus twenty five plus one plus four, तो क्या आ जाएगा आपका समेशन डी का स्क्वायर आ जाएगा, यानी कि टू सेवेंटी टू। आप जब इसको ऐड करेंगे पूरा लेके पूरे rank को तो आपका क्या आएगा टू सेवेंटी टू। और यहाँ पे आप देखेंगे तो डिफरेंस क्या आएगा, जो डी का समेशन क्या होगा वो जीरो आएगा। क्लियर। तो यहाँ पे अब आपके पास फॉर्मूला क्या था, आपको सिंपल सा वैल्यूज जो है वो पुट कर लेना है। वैल्यूज क्या है, आर का जो ranking method है उसमें one minus six summation D का square divided by N into N square minus one. तो अब यहाँ पे क्या है, वैल्यू सिंपल सा पुट करना है, one minus six summation D का क्या है वैल्यू टू सेवेंटी टू, तो six into two seventy two divided by N क्या है, एन इज फिफ्टीन, फिफ्टीन ये नंबर एन फिफ्टीन। अब क्या है एन स्क्वायर यानी कि फिफ्टीन का स्क्वायर माइनस कितना है वन, ब्रैकेट क्लोज। तो आपको इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा one minus one six three two, ये आ गया। Six into two seventy two करेंगे तो सोलह सौ बत्तीस आएगा। यहाँ पे क्या होगा, फिफ्टीन का स्क्वायर ओपन करेंगे, माइनस वन कर देंगे और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा three thousand three hundred sixty. तो आंसर क्या आ जाएगा one minus point four eight six और फाइनल जो आएगा that is point five one four. ये जो है आपका आंसर आया point five one four R आ गया। तो यही जो है आपका आंसर है। तो correlation coefficient ranking method के अकॉर्डिंग कितना आया पॉइंट फाइव वन फोर, यानी कि there is positive relationship, there is positive relationship between the rank of economic and rank of stats of the fifteen student, there is positive relation. Clear. तो इस तरीके से जो आपको कैलकुलेट करना था। ये फॉर्मूला हम कब यूज़ करेंगे, ये फॉर्मूला तब हम यूज़ करेंगे जब हमको rank दिया हो चाहे ना दिया हो, लेकिन rank इक्वल ना हो, rank इक्वल ना हो। क्लियर। तो नेक्स्ट वीडियो में हम प्रैक्टिस करेंगे दूसरे वाले मेथड से जिसमें कि rank इक्वल हो तो हम कैसे सॉल्व करते हैं। Wish you all the best, keep watching.